आज ऐसा लग रहा है कि अगर इस देश में हाई कोर्ट नहीं होते और ख़ास तौर पर दिल्ली हाई कोर्ट नहीं होता तो न जाने क्या होता। जिस तरह से दिल्ली के जयपुर गोल्डन हॉस्पिटल में 25 लोगों की ऑक्सीजन सप्लाई पूरी तरह से ना मिलने की वजह से मौत हो गई, उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने जो एक कड़ा रुख अख्तियार किया है, पहले भी किया हुआ था लेकिन अब सीधा सीधा कह दिया है कि नाम बताओ उन लोगों का जो कि ऑक्सीजन सप्लाई रोकने की कोशिश करते हैं, टैंकर्स को दिल्ली तक पहुंचने नहीं दे रहे हैं, वी विल हैंग देम, उन्हें फांसी पर चढ़ा देंगे। इतनी बड़ी बात कही है दिल्ली हाई कोर्ट ने। और साथ ही ये भी कहा कि आप लोग क्या, हम लोग क्या इसको एक वेव बोल रहे हैं, कोरोना की सेकेंड वेव, ये वेव नहीं है, ये सुनामी है। और साथ ही उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया, इतना आगे का सोचा जो कि हम सोचते कि कोई सरकार सोचेगी, केंद्र सरकार ऐसा सोचेगी, पर नहीं, हाई कोर्ट को सोचना पड़ रहा है कि भाई आईआईटी दिल्ली की आप वो रिपोर्ट पढ़ लीजिए जो कि अखबारों में आई है, और वो ये बताते हैं कि कैसे मिड मई में ये पीक पर होगा और उस वक्त क्या होगा अगर ऑक्सीजन की शॉर्टेज इसी तरह से चलती रही, क्या होने वाला है, इस बारे में सोचा किसी ने? और ऐसा लगता है कि यही सब खबरें हैं, यही सब लताड़ है हाई कोर्ट की तरफ से, जो कि अब आपको थोड़ी सी रिलीफ वाली खबरें ये दिखाई देने लग गई हैं कि जी ऑक्सीजन एक्सप्रेस जो कि ऑब्वियसली सेंट्रल गवर्नमेंट के इंटरवेंशन से ही हो पाता है, यही है केंद्र सरकार के अंदर इतनी पावर होती है कि अगर वो चाहे तो चीजें कितनी स्ट्रीमलाइन कर सकता है, लेकिन बशर्ते काम करे, कुछ करे, उस दिशा में कुछ करता हुआ नजर आए, चुनाव प्रचार में ना रहे। और इसीलिए, इसीलिए लगातार केंद्र सरकार को आलोचना की जा रही थी कि आप कर क्या रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ देखा जा रहा था और पूछा जा रहा था आप कर क्या रहे हैं, देश में क्या चल रहा है और आप वहां पर पश्चिम बंगाल में व्यस्त हैं, ये काम होता है। और देखिए अब जैसे ही हरकत में आई है केंद्र सरकार, रेलवेज की तरफ से ग्रीन कॉरिडोर में ऐसी ऑक्सीजन सप्लाई करने की कोशिश की जा रही है अलग अलग राज्यों में, जहां पर अस्पताल ये कंप्लेन कर रहे हैं कि उनके पास ऑक्सीजन की कमी है। तो देखिए आज कोर्ट में हुआ क्या, दिल्ली सरकार ने, जैसा कि आपने देखा था कि कल जो एक वीडियो वायरल हुआ था और ये कहा गया कि अरविंद केजरीवाल ने बहुत गलत किया है क्योंकि उन्होंने पूरी की पूरी मीटिंग जो कि सीएम और पीएम मोदी के बीच में थी उसको लाइव कर दिया।
ये हमारी जो परंपरा है, हमारे जो प्रोटोकॉल है, उसके बहुत खिलाफ हो रहा है कि कोई मुख्यमंत्री ऐसी इन हाउस मीटिंग को लाइव टेलीकास्ट करे।
तो उसमें गलत क्या किया, जो वो उसमें बोल रहे थे वही जाकर वो कोर्ट में भी बोल रहे हैं। सच तो सामने आया, दूध का दूध पानी का पानी तो हुआ, इसके ऊपर पॉलिटिक्स तो नहीं होगी।
ये उचित नहीं है। ये हमने हमेशा संयम पालन करना चाहिए।
जो वो बात वहां कह रहे थे उस मीटिंग में, वही बात उन्होंने कोर्ट में भी कही है कि दिल्ली को इस वक्त चार सौ अस्सी मैट्रिक टन ऑफ ऑक्सीजन की जरूरत है, लेकिन वो लगातार कह रहे हैं कि हमारे साथ हो क्या रहा है कि जरूरत हमें चार सौ अस्सी मैट्रिक टन की है, लेकिन कल भी हमें आखिर कितनी दी गई, दो सौ सत्तानवे मैट्रिक टन। तो आखिर कैसे काम पूरा होगा? वो कह रहे हैं इसी वजह से देखिए चौबीस घंटे के अंदर हमने देखा कि एक बहुत बड़ा हादसा हो गया यहाँ पर। हम लगातार डिमांड कर रहे हैं जितनी ऑक्सीजन की, वो हमको नहीं दी जा रही है। एंड अरविंद केजरीवाल ने ये कहा है और ये कोर्ट में कहा है उनकी सरकार ने कि it is going to be disastrous अगर कुछ नहीं किया गया इस तरफ।
If we don't get 480 metric tons of oxygen, the system will collapse. We have seen in the last 24 hours, something disastrous will happen. कोई एक बहुत बड़ी अनहोनी होगी। ये हो सकता है अगर हमारी डिमांड जो अभी तक 480 मैट्रिक टन ऑफ ऑक्सीजन की है वो पूरी नहीं की गई। अब इसी में आपस में तू तू मैं मैं शुरू हो गई और जो सॉलिसिटर जनरल है तुषार मेहता, उनको लगा मतलब बहुत ही अजीब सी बात उन्होंने कही कि ये कोई चुनाव नहीं चल रहा है और आपको यहाँ पर जो है ना क्राई बेबी की तरह नहीं बनना चाहिए, मतलब कोई रोतलू बच्चे की तरह नहीं बिहेव करना चाहिए। रोतलू बच्चा आप उनसे जाके पूछे जिनकी सिर्फ दम घुटने की वजह से मौत हो रही है, जिनको ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही इस वजह से उनको मौत हो रही है। वो कोई कोविड के पेशेंट ऐसा नहीं है जो कि ट्रीट नहीं हो सकते थे, लेकिन सिर्फ इसलिए कि आप लोगों की आपसी जो राजनीति है वो इतनी ज्यादा हो रही है, आप ये मानने को तैयार नहीं है कि उस एक जगह पर, उस एक अस्पताल में इतनी ऑक्सीजन की जरूरत है, आपने पूरी नहीं की, आपूर्ति पूरी नहीं कर रहा और इसी वजह से लोग मर जा रहे हैं। इलाज तो दूर की बात है, इलाज तक नहीं मिल रहा है, ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, इस वजह से मर जा रहे हैं। तो हाई कोर्ट ने जो इसमें इंटरवेंशन किया है, आई सल्यूट देम, ये बहुत जरूरी था। और बिल्कुल बहुत ही कड़े शब्दों में बेंच ने यह कहा, we will not spare anyone. और साथ ही सरकार से यह कहा, उन, उन्होंने ये दिल्ली सरकार से पूछा, give us one instance of who was obstructing the oxygen supply. आप हमें एक एग्जाम्पल दीजिए और एक आप हमें ऐसा इंसिडेंट बताइए जब ऐसा हुआ कि ऑक्सीजन सप्लाई को ऑब्स्ट्रक्ट किया गया, और हम ऐसी कार्रवाई करेंगे that we will hang that man जिसके बारे में आप ये बताएंगे, जिसके ऊपर आपका आरोप होगा और अगर वो दोषी पाया गया। The court also asked the state government to inform the centre to about such officials. उन्होंने कहा साथ ही आप केंद्र सरकार को भी ऐसे लोगों के बारे में, ऐसे अधिकारियों के बारे में जरूर इन्फॉर्म करें जो कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन में है और उनके खिलाफ एक्शन लिया जाना चाहिए। When will Delhi get 480 metric tons? Please tell us that. The court asked the center as it heard Maharaja Agrasen Hospital's petition. Maharaja Agrasen Hospital की याचिका पर आज ये सुनवाई हो रही थी और उन्होंने वो सुनवाई करते हुए सीधा सीधा केंद्र सरकार से सवाल पूछा, जो कि हमारे देश में और किसी गोदी मीडिया की हिम्मत नहीं है इतना बेसिक सा सवाल करने की। इसीलिए आज ये नौबत आ गई है कि पूरा मामला अब कोर्ट को सुनना पड़ रहा है। और सबसे वाजिब सवाल जो कि लगातार दिल्ली सरकार, क्योंकि दिल्ली सरकार कुछ पूछ रही है, अरविंद केजरीवाल कुछ पूछ रहे हैं, तो सारे का सारा गोदी मीडिया आ जाता है अपने साहिब को बचाने के लिए और सीधा सीधा राजनीति का एंगल उसमें देते हैं। क्या हो रही है सियासत, क्या इस वक्त ऑक्सीजन के नाम पर हो रही है सियासत? अरे भाई, आपको दिखाई नहीं दे रहा कि हो क्या रहा है। अगर कोई एक राज्य लगातार उसका मुख्यमंत्री बोल रहा है और सारे हॉस्पिटल्स को जाना पड़ रहा है अब Delhi high court, just because our country's fourth pillar, supposed fourth pillar of democracy is not doing its work. 480 metric tons की जरूरत है, वो नहीं मिल रहा है, तो क्या हमें केंद्र सरकार बताएगी कि कब मिलेगा दिल्ली को? ये सवाल पूछा। और फिर उन्होंने कहा, कि आपकी प्रिपेयर्डनेस क्या है in terms of infrastructure, hospitals, medical staff, medicine, vaccine and oxygen as on date. आज की तारीख तक क्या है आपकी तैयारी, जरा ये बताइए। कितना बेसिक सवाल एक और जो कि मीडिया को पिछले एक साल में करना चाहिए था, अभी भी नहीं कर रहे हैं, अभी तक नहीं कर रहे हैं। सबसे ज्यादा शर्मनाक बात यह है। और ये आज जब हियरिंग हो रही थी तो इसमें सबसे ज्यादा और शर्मनाक बात यह थी कि केंद्र सरकार फिर कोर्ट में जाकर दिल्ली की सरकार के ऊपर सारा का सारा ठीकरा फोड़ने में लगी हुई थी। मतलब वहां पर भी तू तू मैं मैं चल रही थी। कोई जिम्मेदारी लेने को राजी नहीं है, किसी को इस बात का दर्द नहीं हो रहा है कि लोग हमारे देश में ऑक्सीजन की कमी से मर जा रहे हैं, किसी को इसके ऊपर कोई तकलीफ नहीं हो रही है। बस हम अपने ऊपर से कैसे ठीकरा या फिर टोपी ट्रांसफर करके दूसरे पे डाल दें, यही बस प्रूव करने में सब लोग लगे हुए हैं। और इसी में हमको दिखाई देता है कि कैसे आपस में आरोप प्रत्यारोप वहां पर कोर्ट में शुरू हो गए और फिर केंद्र सरकार ने दिल्ली की सरकार के ऊपर आरोप लगाया कि जो स्टेट्स हैं, बाकी राज्य जो हैं, वो सारे के सारे टैंकर्स अपने जो है तैयार करके बैठी हुई है, टैंकर्स उनके पास होते हैं और हमको सिर्फ असिस्ट करना होता है, लेकिन दिल्ली चाहता है कि हम सारा काम इनके लिए करके रहें। दिल्ली ऑफिशियल्स को भी अपना काम करना चाहिए। लेकिन फिर दिल्ली सरकार की तरफ से जो वकील हैं राहुल मेहरा, उन्होंने कंप्लेन की कि जो सेंटर है वो अपनी गाइडलाइंस फॉर ऑक्सीजन एलोकेशन पर काम नहीं कर रही है। तो वहीं पर जो सॉलिसिटर जनरल है तुषार मेहता, ऑब्वियसली केंद्र सरकार की तरफ से अपीयर करते हुए कह रहे हैं कि हमें अपनी जिम्मेदारी बहुत अच्छे से पता है, I know many things but not saying anything, let's try not to be a cry baby. मुझे बहुत कुछ पता है लेकिन अभी मैं यहाँ पर बोलूंगा नहीं, इसलिए ज्यादा ना क्राई बेबी बनने की, रोतलू से बच्चे बनने की कोशिश मत करो। This is the level, this is the level that is going on, especially when we are losing so many lives because of shortage of oxygen. Just imagine. फिर कहते हैं कि हम यहाँ पे कोई चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। ये तब हो रहा है जब 25 लोगों की जान चली गई जयपुर गोल्डन हॉस्पिटल में सांस ना मिल पाने की वजह से। दिल्ली का जो बत्रा हॉस्पिटल है उसने भी हाई कोर्ट अप्रोच किया और कहा है कि उनको 8000 लीटर ऑफ ऑक्सीजन की जरूरत है और ये भी कह रहे हैं कि अगर हमें 6000 लीटर भी मिल जाए ना, मतलब 2000 लीटर थोड़े कम, 6000 लीटर ऑफ ऑक्सीजन भी मिल जाएंगी तो भी हम किसी तरह से मैनेज कर लेंगे। लेकिन कह रहे हैं कि आज सुबह देखिए, मजाक हो रहा है कि आज सुबह कितनी मिली उनको ऑक्सीजन, सिर्फ 500 लीटर, जहां उनको जरूरत है कम से कम 6000 लीटर ऑक्सीजन की। और इसी के साथ मैं आपको ये बताती चलूं कि कल ही दिल्ली में 348 मौत रजिस्टर हुई हैं कोविड की वजह से, जो कि अभी तक एक दिन में हाईएस्ट है। City is battling with the fourth COVID tsunami, I must say, not wave, reported 24,331 new coronavirus cases. तब आप सोच लीजिए, कोर्ट नहीं होते और वो भी हाई कोर्ट नहीं होता तो न जाने हम लोगों का क्या होता है। अब कम से कम ये खबरें देखकर थोड़ी सी तो रिलैक्सेशन होती है कि शायद अब हाई कोर्ट ने दिशा दे दी है और लताड़ लगा लगा के सबको ट्रैक पर जरूर ले आएगा। I hope so.